हेलो दोस्तों, आज हम लोग CCTV Camera जो अपना होता है उसको कैसे साफ़ करें और उसके बारे में बात करेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये CCTV Camera बुरी हालत में है, गंदा हो चुका है, इसीलिए हम लोग इसको साफ़ करेंगे। सबसे पहले हमने इसका कवर ओपन कर लिया, खोल लिया और CCTV कैमरे के आगे दोस्तों ये देखो, जो लेंस के आगे लगा होता है ये रिंगी ही लगा होता है। इसको आप एंटी क्लॉकवाइज घुमा लें और ये निकल जाएगा। और ये देखिए दोस्तों इसका शीशा, और ये दोस्तों इसमें नाइट विजन के लिए रेड आई लगी होती है, वो होती हैं। इनको भी हम लोग निकालेंगे। निकालने के लिए दोस्तों इनमें बीच में दो स्क्रू लगाए होते हैं, ये दोनों स्क्रू हमें खोलने पड़ेंगे। ये देखिए, वैसे अगर आपको लगे कि इसको खोलने की ज़रूरत नहीं है तो ना भी खोलें, पर इनको ब्रश से साफ़ कर दे दोस्तों अच्छी तरह से। और हम लोग थोड़ा बहुत कैमरे को भी साफ़ करेंगे, बॉडी को। बॉडी को दोस्तों अगर हो चुके हो सके, अगर आप चाहें तो साफ़ ना करें तो भी कोई चक्कर नहीं है, क्योंकि बॉडी तो फिर भी बाहर से गंदी हो ही जाएगी। इसीलिए इसको थोड़ा बहुत हम लोग साफ़ कर देंगे ताकि चलो देखने में अच्छा लगे। अब हम लोग दोस्तों इसके आई के दो पेच स्क्रू खोलेंगे, क्योंकि आई में भी डस्ट चली गई है दोस्तों, उसको हम लोग साफ़ करेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये इसकी आई निकल आई। इस, ये इसका जैक होता है आई का दोस्तों, हम लोग इसको निकाल लेंगे। अगर आपको निकालने की ज़रूरत पड़े तो निकाल लें, नहीं तो ऐसे ही इसको ब्रश से साफ़ कर दें। ये देखिए दोस्तों, इनको हमने ब्रश से साफ़ कर दिया, बाद में कपड़े से भी अच्छी तरह से साफ़ कर दिया ताकि इनमें कोई परेशानी ना आए। क्योंकि दोस्तों अपना कोई भी CCTV Camera है, अगर उसमें लेंस में या शीशे पे डस्ट होगी तो अपने को आउटपुट वो क्लियर नहीं देगा। इसीलिए हम लोग कैमरे को खोल के साफ़ कर सकते हैं। और हमने ये आई साफ़ कर लिया। अब हम लोग इसके दो दोनों स्क्रू हैं उनको अच्छी तरह से टाइट कर देंगे दोबारा अपनी जगह पे। आप ध्यान रखें दोस्तों, कोई भी वायर इसके नीचे ना आ जाए तो बाद में आपको परेशानी होगी। इसीलिए हमने एक स्क्रू कस दिया, अब हम लोग इसका दूसरा स्क्रू भी कसेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमने दोनों स्क्रू अच्छी तरह से टाइट कर दिए और स्क्रू का काम ये दोस्तों रह गया। दोनों स्क्रू हमने दोस्तों अच्छी तरह से टाइट कर दिए। अब ये देखिए इसका रिंग हो, रिंग है जो, इसको भी हम लोग अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे, क्योंकि ये बाद में अगर इसमें डस्ट हुई तो ये टाइट होने में परेशानी करेगा और अपना शीशा है वो लूज रह जाएगा। ये देखिए दोस्तों, CCTV का जो आगे का शीशा है कितना डस्ट से भरा हुआ है। इसको हम लोग कपड़े से पहले साफ़ करेंगे। अगर ये कपड़े से साफ़ नहीं होगा तो इसमें थोड़ा सा पानी लगाएंगे। और ये पानी से अच्छी तरह से साफ़ हो जाएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। ये देखिए दोस्तों, इसका ग्लास साफ़ नहीं हुआ पानी से, इसीलिए हम इसको थोड़ा खुरचेंगे। खुरचने से क्योंकि इसमें डस्ट जम चुकी है और इसको साफ़ करेंगे तो ये बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों, ये शीशा बिल्कुल साफ़ हो गया। इसके बीच में जो रबड़ रिंग दिया है उसको भी आप साफ़ कर लें, क्योंकि आपका जो कैमरा है उसका लेंस आएगा इसमें, इसको भी बिल्कुल आप लोग साफ़ कर लें। और ये देखिए बिल्कुल ये क्लियर हो गया, जैसे इतनी डस्ट थी। अब अपनी पिक्चर क्वालिटी बढ़िया अच्छी आएगी। हम लोग कैमरे को भी एक बार साफ़ कर लेंगे बीच में से। और ये इसके साइड में सेफ्टी रिंग दिया होता है, उसको हम लोग कैमरे के साथ में लगा देंगे और इस पर ग्लास रखेंगे और कवर इसका टाइट कर देंगे। ये देखिए दोस्तों, हमने इसका कवर साफ़ कर दिया और ये CCTV Camera बिल्कुल क्लियर नए जैसे। इसका हम लोग कवर भी साफ़ करेंगे दोस्तों। कवर पे थोड़ा सीमेंट लगा हुआ है, इसको थोड़ा बहुत हम लोग दोस्तों साफ़ कर देंगे खुरच के, क्योंकि देखने वाले को अच्छा लगेगा। अगर आप लोग चाहें तो इसको बाहर वाले कवर को साफ़ ना करें तो भी चल जाएगा दोस्तों। ज़्यादा तो अपने को इसका जो लेंज होता है, जो शीशा होता है, वही साफ़ करने की ज़रूरत होती है, लेकिन आप चाहें तो इसको बिल्कुल साफ़ कर सकते हैं। ये देखिए हमने दोस्तों इसको रगड़ के इसका सीमेंट उतार देंगे और ये बिल्कुल साफ़ हो जाएगा।
दोस्तों अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे, अगर ना भी लगे तो भी आप हमें लाइक कर दे दोस्तों। आगे से हम लोग अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें ताकि हम आगे अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करें। जितना हम लोगों को दोस्तों पता है उस हिसाब से हम लोग आपके लिए वीडियो बना के लाते हैं। हम लोग कोशिश करेंगे कि अच्छी वीडियो बनाएं। ये देखिए दोस्तों, हमने CCTV का कवर लगा दिया और इस पर स्क्रू लगा होता है वो भी लगा दिया और ये अपना बिल्कुल CCTV Camera बिल्कुल साफ़ है। वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद।